ताजमहल का इतिहास क्या आप जानते हैं कि ताजमहल को शान्ध जहां ने बनवाया था, इस बात का कोई सबूत मौजूद नहीं है। ताजमहल का निर्मान 1632 में शुरू होकर 1653 तक चला। इस तरह ताजमहल बनने में 22 साल लगे। भारत के इलावा फारस और तुर्की के मजदूर भी थे। ताजमहल के हर नीब बाले कोने में एक-एक मीनार है। यह चारो मीनारे मकब्रे को संतुलन देती हैं। यह चारो मीनारे 41.6 मीटर उची हैं और इन्हें बाहर की ओर हलका सा जुकाव दिया गया है ताकि यह मीनारे भुकंप जैसी आपदा में मकब्रे पर न गिर कर बाहर की ओर गिरे। दूसरे विक्षव युद्ध, 1971 के भारत पाक युद्ध और 911 के बाद ताजमहल की सुरक्षा के लिए इसके गुंबत के चारो और बांज का सुरक्षा घेरा बनाकर इसे हरे रंग की चादर के साथ अड़क दिया गया था ताकि यह दुश्मिनों की नजरों से बचा रहे। ताजमहल यमुना नदी के किनारे बना हुआ है। ताजमहल का आधार एक ऐसी लकड़ी पर बना हुआ है जिसे मजबुत बनाय रखने के लिए नमी की आवश्यक्ता होती है। इस नमी को पास में बहने वाली यमुना नदी ही बनाय रखती है। ताजमहल को 28 तरह के कीमती पत्थरों से सजाया गया था जो कई देशों से लाए गये थे। इन वेश कीमती पत्थरों को अंग्रेजों ने निकाल लिया था। जब ताजमहल बनाया गया था तो इस पर लगभग 3 करोर रूपे खर्च हुए थे। उस समय के 3 करोर आज के 63 अरब 77 करोर के बराबर है। ताजमहल को जाने वाले मुख्य मार्गों के बीच जो फवारे लगे है वो किसी पाइप से नहीं जुड़े हुए अपितो हर फवारे के नीचे तामबे का एक टैंक है। यह सभी टैंक एक ही समय पर भरते हैं और दबाब बनने पर एक साथ ही पानी छोड़ते हैं। ताजमहल को देखने हर साल 40 लाख लोग आते हैं। इसमें से 70 फीसदी ही भारतिय होते हैं। क्या आपको पता है शांध जहां ताजमहल जैसी ही एक काली इमारत बनाना चाहता था जिससे वे ताजमहल की खुपसूर्ती को देख सके। पर शाह जहां को जब उसके बेटे औरंग जेब ने कैद कर लिया तो उसका ये सपना बस सपना ही रह गया। बुलंद शहर के एक मजदूर ने अपनी पतनी की याद में ताजमहल की नकल बनाने का प्रयास किया है। हाला कि अपनी गरीवी के कारण वो इसे पूरा नहीं बना सका।